आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो हमें इस क्वेश्चन में ये गिवन है कि x और y जो है वो क्या है, areas of square and rhombus, ठीक है। ये हमें x and y given है जो कि हमारे क्या है, area of square and rhombus of side of same length, मतलब इनकी सेम लेंथ है ऑफ square एंड rhombus. हमें ये बताना है x is to y क्या होगा, ठीक है। तो ये हमारा square है, मैं इसको दोबारा ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। ये हमारा square है और ये हमारा क्या होगा, ये है rhombus, ठीक है। अब हमें गिवन है कि इन दोनों की जो लेंथ है वो सेम है, ठीक है। मैं इसकी लेंथ square की लेंथ क्या मान रहा हूँ, ए, ठीक है, और इसकी भी, इस rhombus की भी लेंथ मैं ए ही मान रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे कि आपको पता है कि एरिया ऑफ square का फॉर्मूला क्या होता है, area of square is equals to side into side, ठीक है, मतलब साइड square, जिसका मतलब ए square होगा ये, ठीक है। और एरिया ऑफ rhombus क्या होता है हमारे पास, base into base into height, ठीक है। तो बेस इंटू हाइट मतलब, तो जो कि हमारा पैरेललोग्राम है एक, आपको जैसे कि पता है rhombus एक पैरेललोग्राम होता है, तो बेस इंटू हाइट हम लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो बेस क्या है हमारा ए और हाइट भी ए है, तो ये क्या होगा ए square, ठीक है। तो एरिया ऑफ square हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, ये क्या है हमारा x और एरिया ऑफ rhombus क्या हमारे पास y। तो x और y को हम अगर डिवाइड करेंगे तो ये क्या मिलेगा, a square by a square, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये क्या मिलेगा हमें वन बाय वन, मतलब, मतलब ये है कि x is to y जो रेशियो है वो क्या है वन इज टू वन। तो ऑप्शन वन हमारा करेक्ट ऑप्शन है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।